हेलो दोस्तों नमस्कार होमेपेटिक टच में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं एक मेडिसिन के बारे में यानि कि एक दवा के बारे में जिसका नाम है दोस्तो आज हम लोग इस मेडिसिन के बारें पूपी जनकारी लेंगे कि यह मेडिसिन किस-किस रोग या फिर किस-किस बीमारी में घामाता है लेकिन उससे पहले दोस्तों आप ये जान लिजे कि कोई भी मेडिसीन यानि कि कोई भी दवा किसी भी एक रोग में काम नहीं आती बलकि वो एक से अधिक रोग या बीमारी में काम आती है इससे पहले दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज मेरे चैनल के सब्सक्राइब कर दीजे और बेल आइकन को तमा दीजे ताकि आगे आने वाला अपडेट्स आपको मिल सके तो दोस्तों आप इस वीडियो के लाश टक देखते रहें आपको धीरे धीरे सब कुछ मलूम हो जाएगा क्लूर्ट कलेंडूलर क्यू दोस्तों आज हम इस दवा के बारे में पूरी जानकारी लेंगे इसके बारे में कहा गया है कि सभी प्रकार की शलेश्मिक जिल्लियों की सर्दी जनित एवं प्रदाहित स्थिती में एंटी सैप्टिक सुखद ड्रेसिंग के रूप में इस दवा का व्यवहार होता है एक भाग केलेंडुला में नो भाग गर्म पानी मिलाने से केलेंडुला लोशन तयार होता है सभी प्रकार के जक्म, प्षत, जल, जाना, आघात जनित उप्द्रव इत्यादी में केलेंडुला लोशन से धावन और केलेंडुला आधा भाग में ओलेवायल दो एक बटा दो भाग मिलाकर मलहम बनाकर उसमें लगाने से शीग रही सभी प्रकार के घाव भर जाते हैं औ तिलाब होता है साथ ही पाइरोजनियम 200 एक खुराक या इचिनेशिया क्यू पांच बून की मात्रा में रोज तीन बार सेवन करना चाहिए मोटापन दूर करने के लिए उप्रोक त्रीटिस से इस दवा का प्रयोग और फाइट ओलन क्यू पांच बून की मात्रा में रोज दो खुराक व्यवार करने से मोटापन दूर हो जाता है रोगी भी निरापद रहता है उमीद करता हूं दोस्तों आप ये वीडियो अच्छे से और ध्यान से देख्या होगी यानि कि आपको इस मेडिसिन यानि कि इस दवा के बारें पूरी जनकारी मिल गई होगी कि ये मे मेडिसिन को कैसे खाया जाया तो भी आपको डिस्क्रिप्ष ihrer मे रिफ यानि कि हर में आसानी से भूप खाने या पीने के चीजों के द्वारा किसी भी विमारी का bonus करने के बारे कारी में लेनी हो तो उसका लिक में डिसक्रिप्रशन में दे दिया है आ आप हहां से देख सकत है दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो चलागा होगा तब प्लीज मेरे वीडियो को लाइक जरू किजिएगा और इस वीडियो को शेयर करना भुले ताकि आपके साथ-साथ औरों को भी इस मेडिसिन के बारे में जानकारी मिल सके तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अग